हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं रात में बताया था कि एक बार फिर से डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ सुबह मैं आऊँगा, अगर टाइम मिल जाएगा नौ बजे से पहले तो। तो फ्रेंड्स, फाइनली मैं आ गया हूँ, क्योंकि आप लोग जान रहे हैं नौ बजे फिर से मेरा एग्ज़ाम है। तो फिर रात में क्या था, मैं काफ़ी थक गया था, तो अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाया था कि मैं कैसे किस बेस पर बोल रहा था कि यहाँ पर की जो कन्फ्यूज़न है वो ख़त्म हो चुका है, अब कोई कन्फ्यूज़न नहीं, सब कुछ कंफर्म हो चुका है, यानी ईसी और Exam Date भी कंफर्म हो चुका है। तो रात में हल्का सा एक्सप्लेन करने का प्रयास किया था, बट थोड़ा सा मैं क्या था, मेंटली टायर्ड था, तो थोड़ा सा आपको मैं बहुत ज़्यादा मतलब अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया। बट अभी लेकर के आया हूँ फ्रेंड्स, अभी थोड़ा सा मेरे पास टाइम है, एट थर्टी पर मैं निकल जाऊँगा सेंटर पे। तो अभी देख लेता हूँ पहले यहाँ पे क्या मैं लिखा हूँ, जैसे R R C group D E C and exam date, E C और Exam Date का Confusion खत्म। तो जैसा कि आप लोग को मालूम है फ्रेंड्स कि यहाँ पर जैसे कि ECA को लेकर के तमाम ईमेल रिप्लाईज, आरटीआई रिप्लाईज और पता नहीं क्या क्या चीज़ वायरल किए गए। ये अभी नया नहीं है, ये लगभग सात आठ महीने से चल रहे हैं। और एक बार तो यहाँ तक वायरल कर दिया गया था कि उनको ईमेल रिप्लाई मिला था कि जो आपका group d exam है वो N S C I T इक्कीस अक्टूबर से कराने जा रहा है। मतलब उनको ईमेल पे स्पेशली जो N S C I T वाले खुद रिप्लाई किए थे कि हाँ हम रिप्लाई कराने जा रहे हैं, मतलब वो एग्ज़ाम कराने जा रहे हैं इक्कीस अक्टूबर से ग्रुप डी का, आप आ जाना अकेले एग्ज़ाम दे लेना, बाकी कोई नहीं देगा। तो ऐसा रिप्लाई भी आप लोग देखे थे, बीस अक्टूबर या इक्कीस अक्टूबर कुछ डेट वायरल किया गया था, ठीक है। उसके बाद भी कई तरह के नोटिस वगैरह वायरल किए गए कि N S C I T exam कराएगा, hundred percent confirm N S C I T exam कराएगा, ये कराएगा वो कराएगा, ठीक। फिर उसके बाद अभी कुछ दिन पहले ये अट्ठाईस दिसंबर का देख सकते हैं, ये वायरल किया गया आरटीआई रिप्लाई, जिसमें क्या कहा जा रहा है, full information have been forwarded to the citizen through email as provided, thus this case is disposed of and close. तो यहाँ मैं आपको दिखाया था क्या क्या कमियाँ थी, क्या क्या स्पेलिंग मिस्टेक थे। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, एक सीक्वेंस देखते चलिए, जो जो मैं कमियां बताते जा रहा हूं वो कमियां यहाँ पे सुधारने का प्रयास किया जा रहा है हर एक अगले रिप्लाई में, और कुछ आगे नई नई कमियां उजागर हो जा रही हैं। तो यहाँ सब कुछ कैपिटल लेटर में है, यहाँ पर have been लिखा गया है, ठीक है, और case is disposed of and close दोनों चीज़ लिखा गया है, जबकि डिस्पोज्ड केवल होता है, डिस्पोज का मतलब ये केस बंद कर दिया गया है। तो यहाँ कुछ ऐसे एरर थे जो मैं आपको दिखाया था, ग्रामेटिकल एरर थे, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक भी कई जगह हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाई दिया ये चीज़ कि इसमें ये मिस्टेक था, तो इसमें क्या बताया जा रहा था कि आपका एग्ज़ाम जो है डायरेक्टली N S C I T ही कराएगा। इसमें यहाँ नहीं लिखा है, अब मैं अगला रिप्लाई दिखाता हूँ आपको ईमेल वाला, जो बताया जा रहा है कि ईमेल रिप्लाई है। अब ये कहाँ से आपको ईमेल पेज लगता है आप खुद देख लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, डियर राजपूत, जबकि राजपूत नाम नहीं, राजपूत टाइटल है यहाँ पर, देखिए लीजिए मोहन सिंह राजपूत, ठीक है। तो information exam conducting authority is N S C I T, तो फ्रेंड्स अब समझ लीजिए एन जो है अथॉरिटी भी हो चुकी है और जो आरआरसीबी है वो अब तेल बेचेगा बैठ के, आरआरसीबी कोई मतलब नहीं है, ठीक है, एजेंसी नहीं अथॉरिटी बन चुकी है इस ईमेल रिप्लाई के अकॉर्डिंग, ठीक है। और रिप्लाई कौन कर रहा है खुद देख लीजिए, खुद एस के साहा जी कर रहे हैं, chairman of RRB Malda and first appellate authority, ठीक है। तो मतलब कि अब चेयरमैन साहब आरटीआई का भी काम देखने लगे हैं, अब आप समझ लीजिए उसका अपील वगैरह भी देखने लगे हैं, बाकी उनके पास कोई काम नहीं बचा है इस रिप्लाई के अकॉर्डिंग। ये मालदा की बात हो रही है, फिर से ध्यान दीजिएगा, मालदा के मतलब चेयरमैन साहब जो है फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी भी हैं और वो मतलब वही रिप्लाई भी दी है एस के साहा जी। आगे देख लेते हैं, जब मैं दिखाया था कि मतलब सब कुछ कैपिटल लेटर में था, दिया कि सब कुछ सब कुछ इसमें क्या किया गया, स्मॉल लेटर में कर दिया गया इसमें, क्योंकि उसमें दिखाया था आपको सब कुछ कैपिटल लेटर था। अब यहाँ पे देखिए क्या रिप्लाई में है, since exam process is going on and exam will tentatively commenced from. अब देखिए विल के साथ कमेंस्ड आ गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया, ठीक है। तो मतलब ये लोग ग्रामर तो खुद नहीं पढ़ते हैं, दूसरे को भी डिस्टर्ब करते हैं। तो यहाँ पे ऐसा कुछ लिखा गया है, फिर hence to maintain the confidentiality of exam this information can not be provided under section 8.1 J of R T I act 2005, ठीक है। तो यहाँ भी कुछ छोटे मोटे मिस्टेक हैं, उससे थोड़ा कम मिस्टेक हुआ क्योंकि कुछ मिस्टेक्स हमें आपको दिखाई दिया था। बट यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कराया जा सकता है। और ये है आपका आरआरबी भोपाल का। और यहाँ आरआरबी का स्पेलिंग देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए आरआरबी जो है तीनों कैपिटल होता है, इसमें क्या है दो आर कैपिटल है और जो बी है आपका वो स्मॉल कर दिया गया, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमियाँ छोड़ ही दी गया दिया गया है, ठीक। तो अभी तक जो यूट्यूबर्स ये सब वायरल कर रहे थे उसको भी हंड्रेड परसेंट सही मान रहे थे कि N S C I T exam कराएगा, फिर इसको भी हंड्रेड परसेंट सही मान रहे थे कि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है क्योंकि कॉन्फिडेंशियल है, ठीक। ये दो रिप्लाई हो गए। अब कल क्या रिप्लाई आया है ये देख लीजिए, ये भी मालदा का ही रिप्लाई कहा जा रहा है, your online application register this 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 dated this, ठीक है। तो इसमें क्या कहा जा रहा है, your reply is appended below, तो इंफॉर्मेशन अगेंस्ट योर क्वेरी नहीं क्वारी, ठीक है। अब क्वारी का मतलब हमको ढूंढना पड़ेगा क्या होता है, Q U A double R Y, query नहीं है क्वारी है, is highly confidential according to section eight D of R T I act 2005। Act of 2005 के बीच में कहीं भी गैप नहीं, एक्ट 2005 एक ही कर दिया गया है, it can not be disclose. देखिए यहाँ एट डी की बात की जा रही है और यहाँ पे किस सेक्शन की बात की जा रही है, ये देखिए 8.1 जे। मतलब इन लोगों को ये भी नहीं मालूम है कि अगर हम कोई सेक्शन अपने पास लगाते हैं अपने ईमेल में या अपने ईमेल रिप्लाई देते हैं तो कौन सा सेक्शन हम यूज़ करें, ठीक है। कहीं बताया जा रहा है 8.1 जे, कहीं बताया जा रहा है एट डी। अब देखते रहिए मतलब कैसे कैसे लोग हैं। और ये भी आपका देख रहे हैं मालदा का ही है, सीपीआईओ है, असिस्टेंट सेक्रेटरी राजीव कुमार। अब यहाँ राजीव कुमार नाम से आया है, वहाँ एस के साहा नाम से आया है, वो फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी थे। यानी कि क्या है, सीपीआईओ ने रिप्लाई नहीं किया तो फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी को अपील किया गया, तो फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी कौन निकला, वो आरआरबी के चेयरमैन निकल गए, सोच लीजिए, ठीक। तो यहाँ पे ये चीज़ है, तो क्वेरी को क्वारी बना दिया गया है ईमेल रिप्लाई में। अब इससे बड़ा आपको मैं प्रूफ क्या दूँ, अब बताइए, जो बंदा खुद कह रहा था कि टीसी और टीसीएस नहीं एनएससीआईटी ही एग्जाम कराएगी, वही बंदा अब लगातार ये कह रहा है कि ये इन्फॉर्मेशन दिया नहीं जा सकता है, क्योंकि मैं आपको उसी दिन बताया था कि ये सब इन्फॉर्मेशन जो होता है कॉन्फिडेंशियल होता है, कोई बताता नहीं है, ठीक है। कभी भी आरटीआई रिप्लाई में पता नहीं चलता है, आरटीआई रिप्लाई में ये नहीं बताएगा कौन क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, सुबह उठ के क्या किया, रात में सोने से पहले क्या किया, कोई नहीं बताएगा, ठीक है। मैं इस वाले रिप्लाई के बाद बताया था आपको। तो उसके बाद क्या इस चीज़ को सुधार करने का प्रयास किया गया है, जिसने फर्स्ट ईमेल रिप्लाई वायरल किया था, तो यहाँ देखिए वही चीज़ बताया गया जो मैं आपसे बताया था कि सब कॉन्फिडेंशियल होता है और इसे हम बता नहीं सकते, इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकते हैं। फिर उसके बाद देखिए जो कल मिला है ये भी यही चीज़ है, यहाँ भी कुछ ऐसा ही कहा जा रहा है, बस सबका लैंग्वेज कुछ ना कुछ चेंज हो जा रहा है और सब में मिस्टेक्स कुछ ना कुछ दिख जा रहे हैं। क्वेरी का क्वारी बन गया है और जो वहाँ सेक्शन 8.1 जे था तो यहाँ सेक्शन 8 डी हो गया है। एक्ट 2005 में कहीं भी स्पेस नहीं है, वहाँ एस के शाह रिप्लाई किए थे तो राजीव कुमार यहाँ रिप्लाई कर दिए हैं, बस ये देखते रहिए। और राजीव कुमार का आप ईमेल आईडी देखेंगे तो कहेंगे वाह क्या लिखा हुआ है, R R B A S M L D T और 2021, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि हद हो गया है, मतलब कि कुछ भी फेक इन्फॉर्मेशन फैलाने का। ये देखिए your application registration number R R B M L D, यहाँ भी चीज़ है, ये दूसरे लड़के को भेजा गया है, मतलब कि एक साथ ट्राई किया गया। एप्लीकेशन नंबर देखिए ना, एक का 20 है तो एक का 22 है, मतलब कितना अच्छा प्लान किया गया तुरंत तुरंत, जो भी हो मतलब बहुत अच्छा किया गया है। यहाँ पे टाइमिंग भी बहुत सही किया गया है, तुरंत कर दो, फिर एक कोई और होगा जिसको बीच में छिपा दिया गया है, एक इक्कीस नंबर भी खुद अप्लाई किया गया होगा कि भैया इस पर भी रिप्लाई भेज दो, ठीक है। तो your reply is appended below, यहाँ भी वही चीज़ है, क्वेरी को क्वारी बना दिया गया। एक्ट 2005 में कहीं गैप नहीं है और एट डी यहाँ पे लिखा गया, वहाँ पे एट आई जे लिखा गया था, यहाँ भी राजीव कुमार नाम से है। तो फ्रेंड्स ये सब ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसे रिप्लाई क्यों आ रहा है, तो मैं आपको बता भी रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता भी हूँ। एक स्क्रीनशॉट और मुझे मिला है जिसमें ऐसा क्वेश्चन किया गया है जिसमें एजेंसी को ही इंसान बना दिया जा रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, एजेंसी को ही इंसान बना दिया जा रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, who is the exam conducting agency E C A for railway group D exam 2022। और यहाँ देखिए कंसर्न सी पी आई यू जो है संतनु राय दिखा रहा है और रिप्लाई कौन किया है, राजू राजीव कुमार। मतलब हर एक चीज़ का मतलब एक लिमिट होता है फ्रेंड्स। अब यहाँ हु इज़, भैया वो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी है, वो इंसान नहीं है कि उसको ही करके आप हु करके आप क्वेश्चन पूछेंगे कि एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन है, ठीक है। यहाँ कौन का मतलब हु नहीं होगा, मतलब क्या बताएं, थोड़ा सा ग्रामर पढ़ लिए होते तो फिर। अब फिर group d exam 2022 है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का एग्ज़ाम नहीं है बॉस, ये एग्ज़ाम 2019 का है, R R C C E N zero one two thousand nineteen है। अब अगर टू थाउजेंड फोर्टी ट्वेंटी फोर में एग्जाम हो तो कहेंगे group d exam two thousand twenty four का बताओ, ऐसे थोड़ी ना होता है। खुद क्वेश्चन गलत करो फिर कहो कि आंसर में ऐसे ऐसे अलग अलग आ रहा आंसर रिप्लाई आ रहा है, खुद देख लीजिए फ्रेंड्स, जब सवाल करने वाले ही गलत रहेंगे तो जवाब कैसा आएगा। तो फ्रेंड्स ये लोग क्या है, केवल अफवाह फैला रहे हैं, बाकी कुछ नहीं है। आपका मैं बता दूं वो टी सी एस ही एग्ज़ाम कराएगी, उसमें कोई डाउट नहीं है। और आपका एग्ज़ाम जो है मतलब कि अब तेईस फरवरी से तो नहीं होने वाला है, क्योंकि सिचुएशन आप देख रहे हैं कितना ख़राब होते जा रहा है, तो अभी आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अभी वीडियो लंबा हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा मेरे लिए भी, आपके लिए भी अपलोड करने में। तो फ्रेंड्स बस इसे मैं यही ख़त्म करता हूँ, बस यही कहूँगा एग्ज़ाम तेईस फरवरी से अभी नहीं हो पाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।